दोस्तों आपका स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल में दोस्तों राशी ना सिर्फ किसी का व्यक्तित पर बलकि उनके नेचर और लाइफ के सिक्रेट्स भी पुल देती हैं किसी व्यक्ति का सोभाव कैसा है आप उनकी राशी से सब कुछ पता लगा सकते हैं आज हम आपको मेश से मिन राशियों के कमजोरी और उनकी ताकत के बारे में बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की इस राशी चिन्ने के तहर चन्मे व्यक्ति जीवन की नई उर्ज़ा से भरे हुए रहते हैं आवेगी, वरीत और आत्मकेंवरत होते हैं राशी चकरगी प्रथम राशी होने की वजह से ये शिशु की तरहां मासूम होते हैं इनका प्रतीक मेढ़ा होता है जो निडर और साहसी होता है ये अपना जिवन अपने शर्टों पर जीना चाहते हैं और अपने विचारधारा से समझाता नहीं करना चाहते सत्य तो यह है कि ये अति उत्साह से भरे हुए रहते हैं और जो लक्ष नरधारित कर लिया है उसे पाने के लिए कमर गसकर लग जाते हैं लेकिन जिस उत्साह से कारे का आरंब करते हैं उस उत्साह को अंत तक नहीं बना कर रख पाते और बहुत जल्दी अपनी रूची खो देते हैं लेकिन कारे शुरू करने का इनमें इतना जोश होता है कि जहां फरिस्ते भी कारे शुरू करने से डरते हैं ये प्रसन्यता से उस काम को हाथ में ले लेते हैं मेश राशी के लोग गलत को गलत और सही को सही कहने में जोरा भी नहीं हिचकिचाते उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे वे किसी भी हाल में अन्याय को बर्दास्त नहीं कर पाते अलाकि इन्हें कई बार अपने किये पर पच्छतावा भी होता है लेकिन वो कहते हैं न किया पच्छताए होट क्या जब चुडिया चुप गई खेत इस राशी के लोग बहुत हद तक सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में ही सोचते हैं अब बात करते हैं ब्रिशव राशी की इस राशी चिन्ने के तहट जन में जाथ तक अपने प्रयासों और गड़ी महनत का पारी दोशित पाना चाहते हैं और भीना सोचे समझे किसी भी काम को करने के लिए जूज जाते हैं इसका प्रतीक बैल है और यह राशी चक्र के दूस सदन में आते हैं ये धरातल से जुड़े वैत्ती होते हैं और जिस पर विश्वास करते हैं वही कहते हैं वे बहारिक स्थाई और विश्वस्निय होते हैं और जिंदिगी इनके सामने जैसे आती है वैसे ही अपने लक्ष की और आगे बढ़ते जाते हैं परे लगातार और धी मेधी में, इनकी ताकर इनका स्थाइत्व, इमानदारी और कड़ा संकल्प होता है, इन्हें अपने मार्ग से डिगाने या इनका ध्यान भटकाना बहुत कठीन होता है, ये अपने लक्ष की और पहुचना चाहते हैं और ये अवश्य ही पहुच कर रहते हैं, ये जोकी मुठ जिद्धी और सक्त मिचाज के होते हैं, आप कह सकते हैं कि एक मनुष्य जितना सक्त हो सकता है, व्रिशब राशी के लोग उतने होते हैं, बले ये वह महिला है या पुरुष, अगर वे व्रिशब राशी के हैं, तो वे अपनी राय और मानने दाओं को लेकर काफी या जहां जाना इन्हें नहीं पसंद, आपको इन्हें वहा लेकर नहीं जा सकते। अब बात करता है मिठम राशें के चातका हाजर जवाब और फुर्तेले होते हैं चुड़वा के प्रतेक चिन्नवाली ये चातक आकर्षक और दोस्ताना होते हैं इनकी जिग्यासु प्रवित्ते और चतुराई इन्हें समाजिक समारोह और पार्टी के आकरशन का केंद्र बना देती हैं यहना केवल अच्छे बाच्चित करने वाले होते हैं बलकि अच्छे सुनने वाले भी होते हैं जिससे यह कुछ सिख पाएं और प्रतिक्रिया दे पाएं इनकी जिंदगी पूरी की पूरी तरह इनकी बाच्चित करन की जरुरत के आगे पीछे घुमती है यह जिस वारता में शामिल होते हैं वो केवल साधारन बाते ना होकर सुचना प्रधान वारतालाप होता है इसके लिए इन्हें हमेशा अपने आपको नमिन्तम सुचनाओं से लैस रखना पड़ता है इनके लिए रिष्टे भी बहुत मह पत्वर रखते हैं जिसके लिए यह अपने व्यस्त दिंचरिया से समय निकाल कर जिंदगी के अलग-अलग छेत्रों के लोगों से मिलते हैं जिससे ने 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 दोस्त मिल सकें और यह अपने मित्रों का दायरा बढ़ा सकें इस राशी के लोग समय की किमत को नहीं मानते इन इन्हें परिवर्तन बहुत पसंद होता है शायद यह दिमागी रुप से कंट्यूज रहते हैं तब एक जाब एक अस्थान यहां तक कि एक जिवन साथी के साथ भी यह काफी समय तक नहीं रह सकते यह लोग कुछ भी कर गुजर सकते हैं इनकी इमेजिनेशन पावर बहुत तेज होती है आई अब बात करते हैं करक राशी की करक राशी के लोग बहुत ज्यादा संविदन चिल होते हैं जितनी ज्यादा संविदन उतनी ही ज्यादा अनिराशा इस राशी के लोग अंदुरुनी तोर पर बेहत निराशावान होते हैं करक राशी राशी चक्र का चौ कड़ा है ये सबीदन शिल और भावनात्मक होते हैं और अपने घर और परिवार के आराम के साथ बहुत खुश रहते हैं और जब घरेलू मुर्चे पर शान्ति पूर्ण होता है तब ये अपना सबसे अच्छा फरदर्शन करते हैं अपने मुल्द स्वभाव से पोशेट करक राशी के चाह तक एक गहरी मात्परी वृत्ति के अधिकारी और सहज और स्वभावी ज्यान से परिपूर्ण होते हैं ये बड़े परिवार की चाहत रखते हैं जो दुसरों के लिए भी रक्षा उपलब्द कराता है ये जहां जाते हैं वहां आशियाना बनाते हैं इन्हे रूची कर लगता है लेकिन घर से ज़ादा दिनों और ज़ादा दूर जाना इन्हें पसंद नहीं है क्योंकि इसके लिए इन्हें घर से दूर जाना पड़ता है ये पार्क में यह पिकनिक मनाकर ही खुश हो जाते हैं ये अपने परिवार और उसकी परंप्रा से बहुत प पास्त्रेक रूप में ये लोग निराश्या के साय में हमेशा घीरे रहते हैं इनके अंदर एक अजिब सा तर्य हर समय रहता है करक राशी के लोग बहुत जदा मुड़ी होते हैं अगर कभी बीना किसी बात कोई आप से यूहीं लड़ बैट है या बहस करने लगे तो जान द लड़ सकता है यह सिर्फ और से राशी का वेक्ति ही चानता है इस राशी कख रतनेέλेत्व सक्ति शाली शेयर करता है यह राशी गर्व मुखर मजबूत आत्म विस्वास और सहसी गुनों को प्रढ़शित करती हैं अगर किसी मिशन के अंत्य में ये खुद को शिर्श पर न जातक अपनी गलती पर भी उतार रहते हैं, इसने ही और नाटक की विवाहर से भरपूर, ये अपने व्यक्तित्प के कारण भीड में भी अलग नजराते हैं, और अपने आगरश्रण से प्रभाव डालने में सफल रहते हैं, इनके खर्च असिमित होते हैं, और साथ इन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि इनकी कोई सेविंग नहीं है अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति से विवाह करनी की योजना बना रहे हैं जो सिह राशी से संबंध रखता है तो एक बात आपको दिमाग में बैठा लेनी चाहिए किसी राशी के लोगों के लिए संबंधों में स्पैस का कोई अर्थ है ही यह वास्तों में ये लोगों के मन पर एका मिट छाप छोड़ देते हैं। बहुत महत्वकांचि होते हैं और इनकी ताकत इनहें अपने लक्षें को कुराकरने की शक्ति देता है। अपने लक्ष की पूर्ती में ये अती आत्मिस्वास और तीजी से आगे बढ़ते हैं कि कभी-कभी अपने ध्यान से भटक जाते हैं अलाकि सिह जातक सबसे मुखर तीज और धीट होते हैं पर अंदर से ये उदार होते हैं इनके वेभार से कई बार लोग अपमानित महसूस क करते हैं लेकिन बार में इन्हें मना लेते हैं इनमें एक मझबुत संदर ये बोध होता है संपत्ती के लिए बलकि आसपास के वातवर्ण के लिए आप जांते हैं स्वान न और उन्हेंद का आती को कभी अपने अंदर खामी नचर नहीं आते और यहीं उनकी सबसे बड़ी कजन्त हे नहीं संगे, और यह अपने आलूचन आetes तेलऌना बिल्कुल पसंद नहीं लेकिन यह किसी भी बात का बुरा नहीं मानते और अपना ध्यान दूसरों की मदद पर लगाकर रखते हैं। और यह नहीं सोचते कि लोग उनके बारे में क्या सोच रहे हैं। संतुलेत और निस्पक्ष कन्याराशी के लोग अनावश्यक रुपसे भावनाओं में नहीं बहते, चाहे कैसे भी स्थिती सामने आए, ये अपने आपको शांत रखने में कामयाब रहते हैं, लेकिन ये अधी सर्वस्त्रेश्ट प्रयासों के बावजुद काम में सफलता नह बागते हैं, बलके कड़ी मेहनत और शांत संकल्प के साथ अपनी छमताएं साबित करके दिखाते हैं, ये सैयम हिन नहीं होते हैं, हलाकि ये इमानदार और सपश्ट वादी प्राणी जगड़े और वहस में तब पढ़ते हैं, जब कोई इनका विरोध करता है, शायद यही वजहे की अंत में इनके कई दुश्मन बन जाते हैं, आइए अब बात करते हैं तूला राशी की, ये विवादों को निप्टाने में कुशल होते हैं, इनमें नियाई की गहरी भावना होती है, निस्पक्षता की यह लगर इनकी वैक्तिगत जरूरत होती है, संघर्ष और टकराओं से बचने के लिए चतूर रड़नीती कार और आयोजग, ये जानते हैं कि कैसे चीजों को अत्यंत सिष्टता के साथ किया जाता है, तूला राशी के जा तक अपने दिमाग का अच्छा उपयोग करना जानते हैं, ये अपने विचारों का दूसरों के साथ संचार क आनन्द लेते हैं, ये दुसरों को बहतर तरीके से जानने के लिए एक उचित तरीका अपनाते हैं, निश्पक्ष तरक करने के लिए ये एक उटनितेक और समझोते का रास्ता अपनाते हैं, तूला राशी के लोग बहुत ज़्यादा अलसी माने जाते हैं, कई दिनों तक ये लोग बस प्लान बनाते हैं, और अंत में अपने आलस की वजह से उस प्लान को पूरा नहीं कर पाते, ये लोग सही समय पर सही निर्ड़ा लेने में भी पीछे रह जाते हैं, तूला में जन्मे चातक के लिए यह अक्सर देखा जाता है कि अकेले रहने से नफरत करते है ये बाचित शुरू करने और समाजी करण पसंद करते हैं, और खुद को लोगों से घेरा हुआ रखते हैं, और तेजी से कैसे दूसरों से संबंद कैसे विक्सित करें, इस पर ध्यान गेंद्रत करते हैं, एक जोड़ा अगर यह प्रयास करे तो जादा बहतर होता है, बजा राशी के जातक सार संग्रह करना, संतुलन, सद्भाव और निस्पक्ष खेलने की भावना से ओत प्रोत रहते हैं, आईए अब बात करते हैं व्रिचक राशी की, इनकी जटील और गोपनिय प्रकृति इन्हें संदेग्द बनाती है, और वे विश्वास गात या जांच की थोड़ी सी भी संकेत पर सावधान हो जाते हैं, व्रिचक राशी के जातकों के पास आश्चर चनक रुप से संसाधनों के श्रोत होते हैं, इसके लावा ये बहुत भावोक और आवेगी होते हैं, जो दुसरों में डर या खौफ पैदा करता है, ये बहुत वफदार दोस् समय में ये बहुत खतरनाक दुश्मन बनने की छमता रखते हैं, बदला लेने और बदला पानी के एक्छा इनकी रगों में खुन बनकर दोड़ता है, इनकी विसमयकारी शक्ती और रहसमय नजरें इनके आसपास के लोगों को सम्मोहित कर देती हैं, प्रिचक राशी के लो प्रिचक राशी के लोग सच कहना और सच सुनना ही पसंद करते हैं, गंभीर, निडर, समय पर जिद्धी, तिव्प्र और भावक, प्रिचक राशी में जर्में जातकों को आम तोर पर हलके में नहीं लिया जा सकता है, ये अपनी शर्तों पर जीवन जीते हैं, और सवाल पर ध्यान केंद्रेत करते हैं, रहस्य को खूजते हैं, जो काले और सफेद की दुनिया के बीच में पाया जाता है, अधिकांसर्व रिच्चक राशी के जातकों में एक असंतोशिय जिग्यासा होती है, जो इनके खूजी आत्माओं के लिए इंधन का काम करती है, आ स्वास करते हैं, दार्शनिक और धार्मिक दिमाग वाले धनुराशी के लोग जीवन का अर्थ खोजने के एक्छा रखते हैं, यह स्पष्ट विचारक होते हैं, और इनने तब खुशी होती है, जब दुसरे इनकी अच्छी तरह से सोची समची गई बात से सहमत होते हैं, लेकिन यह कभी-कभी तारकेक, कुंद और कठोर भी हो सकते हैं, धनुराशी का व्यक्ति अगर अपने परिवार के प्रती समर्पित नहीं है, उसे अपने निकट जनु के लिए कुछ नहीं करना, तो वह एक बहुत अच्छा जुवारी होगा, जुए खेलने के स्थान और तरीके धनुराशी के व्यक्ति को कुछ इस तरह आकरशित करते हैं, जैसे शहद को देखकर मक्षी आकरशित होती है, वे यह नहीं सोचते कि इससे उनका कितना नुकसान होगा, उन्हें जुआ खेलना है, तो वे जरूर खेलेंगे, यहीं उनकी सबसे बड़ी कमजूरी या खामी है, यह जितने उत्साही बात करने वाले होते हैं, उतने ही उत्साही शोता भी होते हैं, यह अपनी ग्यान की शुदा शांद करने के लिए दूसरों की बात ध्यान से सुनते हैं, और सुचनाएं एकत्रित करते हैं, यह ग्यान की खोज में अनंत दुनिया में घुमना चाहते हैं और यदि इन्हें रोका जाए तो ये धैरिक होने लगते हैं और इन्हें संभालना मुश्किल हो जाता है अब बात करते हैं मकर राशी की ये अत्यंत विवाहारिक होते हैं और अपने लक्षों को पाने के लिए जित्ती होने की हर तक समरपित रहते हैं ये अपनी क कभी कोई रियायत बरतते हैं जिससे इनकी महनत में कोई कमी आए मकर राशी के लोग दिखाते जरूर है कि दुनिया उनके बारे में क्या सोचती है इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन अंदर ही अंदर ये लोग अपनी तारिफ सुनने के लिए तरपते हैं इन इस भी गतिविधी को चुनते हैं उस छेत्र में शिर्ष तक पहुचते हैं पर अत्यंत सावदानी और दृड़ दृष्टिकून के साथ आगे बढ़ते हैं ये अपने दृष्टिकून के बारे में सत्रक होते हैं ये अपनी प्रगति और सम्रिद्य को पाने के लिए कड़ मानविये और परुपकारी कुम राशी के जातक मानों जाती के प्रति प्यार और समाज की बहतरी के लिए कुछ भी कर जकते हैं। अलग सोच रखने वाले लोगों से कुम राशी के लोग संबंद नहीं बना पाते। कौशल होता है। यह जान बुझकर अपने आप में खोए रहते हैं। जिससे दुसरे लोगों को इनसे मिलने जुलने में परिशानी आती है। नतिजन यह अकेले पढ़ जाते हैं। अईब जानते हैं मिन राशी के बारे में। इसका प्रतिक चिन्ना मचली की एक जोड़ी होती है। मिन राशी अध्यात्मेक, निस्वार्त और मुक्ष की और आत्मा की यात्रा पर ध्यान केंद्रित करते हैं। यह अपनी आदर्शुवादी दुनिया में रहते हैं। और कई बार इन्हें कल्पना और तथ्य में भेद करना कठीन लगता है। इनका मोह भंग हो जाता है, त्याक हो जाता है। में राशी के जातकों को समस्यां को सुल्जाने से जादा उस समस्या से भागने में मजा आता है। ये शित अस्तर तक पालन करने लगे तो रास्ते सरल हो जाते हैं। ये काफी अविबहारिक होते हैं और कुछ हद तक असहज होते हैं। कि अविड़ाद काफी हमें। सुल्ख टेशप्या